आज के समय में हमारी भारतिय सरकार सडकों को लेकर काफी सतर्क हो गई है आज के समय में भारत में हर गाउं और हर शहर तक पक्की सडक देखने को मिलेगी लेकिन आज हम आपको सडक से जुड़ी एक ऐसी बात बताने जा रहे हैं जिसे आप शायद ही जानते हैं आज हम आपको सडकों के किनारे लगे मील के अलग-अलग रंग के पत्थरों के मतलब के बारे में बताने जा रहे हैं, जिससे आप शायद ही जानते होंगे. सफेद और नारंगी रंग का मील का पत्थर अगर आपको सडक के किनारे नारंगी रंग का मील का पत्थर नजर आए तो आप समझ जाना की हम किसी गाउं की तरफ बढ़ रहे हैं, क्यूंकि इस प्रकार के पत्थर केवल ग्रामीन सडक पर ही लगाए जाते हैं. सफेद और हरा मील का पत्थर अगर आपको किसी भी सडक पर हरे रंग का मील का पत्थर नजर आए तो आप समझ जाना की हम किसी स्टेट हाईवे पर सफर कर रहे हैं, जो एक राजे को दूसरे राजे से जोडता है. सफेद और पीला मील का पत्थर अगर आपको किसी भी सड़क के किनारे पीले रंग का मील का पत्थर नजर आए तो आप समझ जाना कि हम राष्टी और राजमार्ग पर सफर कर रहे हैं। यानि कि आप किसी नेशनल हाइवे पर सफर कर रहे हैं। सफेद काले रंग का पत्थर, इस प्रकार के पत्थर आपको सिर्फ किसी बड़े शहर की और जाने वाली सड़क के किनारी ही मिलेंगे. अगर आपको किसी सड़क के किनारे सफेद काले रंग का पत्थर मिले तो आप समझ जाना कि आप किसी शहर की तरफ जा रहे हैं.